Hi everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। हमारा नाम है कविता सिंह और आज हम बात करने वाले हैं कि देखो, जब लड़कों का मन करता है तो उनका खड़ा हो जाता है, तो क्या लड़कियों का भी मन करता है तो इस टाइप से कुछ होता है, खड़ा हो जाता है? तो इस टाइप का एक मैसेज हमको रिसीव हुआ था आ, कि ऐसा होता है क्या लड़कियों का भी जैसे मन करता है तो उनमें क्या चेंजेस आती है, उनमें कैसे हम पता करें, और हमको तो दिखता ही नहीं है, तो इसके बारे में ही हम बात करेंगे। देखो, लड़कों का जो होता है प्राइवेट पार्ट, वो बाहर की बाहर की ओर होता है, बाहर होता है, आप उसको देख सकते हो। वो जैसे वो इरेक्ट होगा ना तो वो ऑटोमेटिक पता चलता है, चाहे वो कपड़े पहने हो तो भी आप देखोगे तो पता चलेगा अगर वो इरेक्ट होगा तो, ठीक है, या फिर सामने से दिखता ही है कि इरेक्ट हो गया है, तो वो लड़कों का क्या है वो दिखने लगता है। लेकिन लड़कियों में अगर ऐसा होता है तो वो दिखता है या नहीं, इसके बारे में तो आज हम बात करने वाले हैं लड़कियों के बारे में कि लड़कियों का जो बॉडी है, लड़कियों का जो शरीर है, उसमें क्या क्या चेंजेस होते होता है, खासकर उनके प्राइवेट पार्ट में, ठीक है। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, आप वीडियो पे लास्ट तक बने रहना, स्किप मत करना। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साथ ही साथ जो भी हमारे चैनल पर न्यू आए हैं वो सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। चलिए चलिए अब बात करते हैं। देखो, लड़कियों का जो बॉडी है ना, वो भी कुछ ना कुछ फ़र्क पड़ता है जब उनका मन करता है, जब वो इस चीज़ को करने के लिए रेडी होते हैं, एक्टिव होते हैं। सबसे पहला चीज़ है कि उनका जो ब्रेस्ट होता है, जब वो एक्टिव होते हैं उस तो उनके ब्रेस्ट में काफ़ी ज़्यादा ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होने लगता है, जिसके कारण वो थोड़ा सा इरेक्ट होता है, टाइट होता है। साथ ही साथ उनका जो निप्पल होता है वो भी इरेक्ट होता है, फूल जाता है, ठीक है। तो ये दो चीज़ें हो गई। अब हम बात करेंगे लड़कियों के प्राइवेट पार्ट में क्या चेंजेस होता है, क्या ये लड़कों की तरह इरेक्ट होता है, ये देखने में कैसा होता है और कहाँ पे होता है। तो चलिए बताते हैं। देखो, लड़कों का जो प्राइवेट पार्ट होता है सेम लड़कियों का भी वैसा होता है। अब आप कहेंगे अगर वैसा होता है, उतना बड़ा होता है तो दिखता कहाँ है। तो देखो, लड़कियों का जो प्राइवेट पार्ट होता है वो बाहर की ओर नहीं होता है, जो क्लिट है ना वही एक्चुअली उनका प्राइवेट पार्ट है, ये मान लो, ठीक है। तो क्लिट का एरिया जो है बाहर से छोटा सा दिखता है मटर के दाने जैसा, लेकिन वो अंदर की ओर काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो जाता है जब लड़कियों का मन करता है तो तब तो उसका शेप भी सेम लड़कों के प्राइवेट पार्ट की तरह होता है। हम एक पिक लगा देंगे यहाँ पे, आप उसको देख लेना कि किस टाइप से जब इरेक्ट होता है तो वो कितना बड़ा हो जाता है और किस टाइप से होता है, देखने में कैसा होता है। तो वो पूरा का पूरा अंदर की ओर इरेक्ट होता है, इसलिए आपको बाहर से पता नहीं चलता है। आप इसका अनुभव तब कर पाओगे जब आप बहुत ज़्यादा डीपली पेनिट्रेशन करोगे। देखो, बहुत ज़्यादा जब डीपली पेनिट्रेशन होता है ना तो अंदर जाके कहीं पे जाके हिट करता है, ठीक है। वो वही चीज़ होता है जो क्लिट है ना, वही जाके अंदर तक आ, मतलब फैल जाता है। जब आप डीपली पेनिट्रेट करते हो तो वहीं पे जाके हिट होता है, तो वो क्लिट ही होता है लड़कियों का प्राइवेट पार्ट, ठीक है। साथ ही साथ आप यहाँ पे एक चीज़ और नोटिस करना, जो लड़कियों का प्राइवेट पार्ट होता है उनकी जो योनि होती है उसके जो अगल बगल के जो लिप्स होते हैं वो भी बहुत ज़्यादा सूज जाते हैं, कहो मतलब फूल जाते हैं, फैल जाते हैं, चौड़े हो जाते हैं, कह, कह सकते हो, ठीक है। तो ये भी फ़र्क देखने को मिल सकता है, ये सब चेंजेस आता है लड़कियों के प्राइवेट पार्ट में जब वो बहुत ज़्यादा एक्टिव होती है, अराउज होती है तो। तो ये कुछ चेंजेस होते हैं लड़कियों के प्राइवेट पार्ट में, लड़कियों के बॉडी में जब वो बहुत ज़्यादा एक्टिव होती हैं तो। आई होप जिनका ये मैसेज था कि लड़कों का जैसे खड़ा होता है तो लड़कियों का भी होता है क्या, तो हाँ लड़कियों का भी खड़ा होता है, लेकिन वो दिखाई नहीं देता है क्योंकि वो अंदर की साइड होता है। आई होप ये information अच्छा लगा होगा, ये वीडियो समझ में आया होगा। मिलते हैं ऐसी कुछ और वीडियो के साथ, कुछ और information के साथ। Okay bye.